हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम साइंस का चैप्टर थ्री Fiber to fabric के आगे का टॉपिक डिस्कस करेंगे। जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने नेचुरल फाइबर के बारे में पढ़ा था, जिसमें होते हैं कॉटन, जूट, सिल्क एक्सेट्रा। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम कॉटन से, कॉटन बॉल से थ्रेड तक के पाने के प्रोसेस को पढ़ेंगे। ठीक है, ओके, तो सबसे पहले कॉटन रोल्स को हम देखते हैं। कॉटन रोल, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, जब कॉटन का पौधा मैच्योर हो जाता है तो उसका, उसका जो फ्लावर है ये लेमन के स्ट्रक्चर का रहता है और ये मैच्योर होने के बाद बर्स्ट हो जाता है, ऊपर से खुल जाता है, तो हमें कॉटन बॉल मिलते हैं जिसके अंदर एक सीड होती है। ठीक है, अब हमें इस कॉटन बॉल से सीड को अलग करना है। साथ ही साथ इसमें कुछ और डस्ट इम्प्योरिटीज़ भी आ जाती है, जैसे कि कुछ सूखी लीव्स आ सकती हैं, सूखी टहनियाँ आ जाती हैं, तो उनको क्लीन करने के लिए बड़े-बड़े कोम्ब को यूज़ किया जाता है। ये बड़े कॉम्ब या कंघे जो होते हैं, इनसे इस सीड को ऐसे कोम्ब करके सेपरेट करते हैं, साफ करते हैं, जिससे कि गंदगी जो होती है वो अलग हो जाती है, सीड अलग हो जाता है और हमें प्योर फाइबर मिल जाता है कॉटन का, या इसे क्लीन फाइबर ऑफ कॉटन भी कहेंगे। ठीक है, इस प्रोसेस को बोलते हैं Ginning. ठीक है, तो ये होती है Ginning की प्रोसेस। अब चलो हमें मिल गया क्या, क्लीन फाइबर मिल गया कॉटन का। अब इससे हमें क्या चाहिए, थ्रेड चाहिए। तो क्लीन फाइबर से थ्रेड तक की जो प्रोसेस होती है उसे कहते हैं Spinning. फाइन, Spinning का डेफिनेशन क्या है? The process of making yarn और thread from fibres is called spinning. तो फाइबर से जब हमें थ्रेड या यॉर्न मिलता है उस प्रोसेस को कहते हैं Spinning. जैसे देखिए एक छोटा सा ये कॉटन रोल है। अब इसको अगर इसके एक सिरे को हम एक हाथ में और दूसरे सिरे को दूसरे हाथ में पकड़ लेंगे और इसको थोड़ा सा खींचेंगे और इसको ट्विस्ट करते जाएंगे, इसे कहते हैं ट्विस्ट करना, इसे ट्विस्ट करते जाएंगे तो पतला यॉर्न या थ्रेड मिलता है। इसी प्रोसेस को कहते हैं Spinning. ठीक है, तो Spinning को जब करते हैं हाथ से, जब इस प्रोसेस को हम, अ, करते हैं तो वो उसमें क्या-क्या टूल यूज होता है। तो पहला होता है ये एक छड़ी जैसा स्ट्रक्चर है। ठीक है, ये स्ट्रक्चर है तकली का, इसे कहते हैं तकली। पहला टूल क्या है, तकली। जब हम स्मॉल स्केल पे बहुत कम मात्रा में अगर हम Spinning कर रहे हैं कॉटन बॉल्स की, तब तकली यूज करते हैं। साथ ही आपने नाम सुना होगा चरखा का।
जो हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने आज़ादी के टाइम पर चरखा उस समय काफ़ी यूज़ किया था खादी बनाने के लिए। खादी एक ऐसा फैब्रिक है जो कॉटन से बनता है। इसको, इस मूवमेंट को इसलिए चलाया था हमारे राष्ट्रपिता ने जिससे कि ब्रिटेन से आने वाले जो फैब्रिक है उनका यूज़ कम हो और अपने देश के अपने प्योर जो खादी है उसको ज़्यादा यूज़ करें, ठीक है। तो दो जो स्मॉल स्केल पे यूज़ होने वाले मशीन है वो है चरखा या तकली, चरखा और तकली। और अगर ये लार्ज स्केल पर Spinning की प्रोसेस होती है, फाइबर से थ्रेड बनाने की प्रोसेस अगर फैक्ट्रीज में होती है तो ये होती है Spinning मशीन से, ठीक है। अब इसकी मशीन भी आती है जिससे ये काम होता है। क्लियर है? तो आज हमने पढ़ा Ginning क्या होता है और Spinning क्या होता है। अगले वीडियो में हम इसके आगे के प्रोसेस यानी कि थ्रेड तक तो हमें मिल गया, अब थ्रेड से फैब्रिक बनाने के प्रोसेस में को पढ़ेंगे।